डेली वीडियो अपलोड करनी है तो करनी है, हमें एक बजे वीडियो अपलोड करनी है तो करनी है। जब तक आप लोग अपने वादे के नियम के पक्के नहीं होगे और अपने टाइम पे वीडियो अपलोड नहीं करोगे, डेली वीडियो अपलोड नहीं करोगे, तब तक आप लोग यूट्यूब में कभी सक्सेस नहीं हो पाओगे। तो हाय गाइस, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं हूं Nirmala, Nirmala Singh, my first blog में आप सभी लोगों को welcome है। तो दोस्तों, अगर आप लोग यूट्यूब में सक्सेस होना चाहते हो और कुछ यूट्यूब में अर्निंग करना चाहते हो, यूट्यूब में अपना फेस वायरल करना चाहते हो, तो सबसे पहली बात है दोस्तों, जो आप लोगों की अंदर की कमियां हैं उसको निकाल फेंको। और आप लोगों के अंदर की सबसे पहली कमी क्या है कि आप लोग अपने नियम के पक्के नहीं हो। क्या है, आप लोग अपने नियम के पक्के नहीं हो। आपका जब मन चला तो आप लोग वीडियो अपलोड कर दिए, दो चार दिन में जब आपको टाइम मिला तो वीडियो आप बना करके डाल दिए। तो ऐसे में क्या है, जब मन चला और दो चार दिन में जब आपको टाइम मिला वीडियो डालोगे, तो ऐसे में यूट्यूब आपकी वीडियो को यूट्यूब रिकमेंडेशन में नहीं पहुंचा पाएगी और ना ही आपके वीडियो का इम्प्रेशन बढ़ेगा, जिससे आप लोग का वीडियो कभी भी वायरल होने का चांस नहीं रहेगा। और एक समय क्या आएगा, एक समय आपका ऐसा आएगा कि आप लोग बिल्कुल से परेशान हो जाओगे और परेशान होकर के क्या करोगे, यूट्यूब को छोड़ दोगे, मतलब यूट्यूब में वीडियो बनाना छोड़ दोगे। आप लोग यही कहोगे कि हम दो साल तीन साल हो गए मेहनत कर रहे हैं, हमारे वीडियो में व्यूज नहीं आ रहे, हमारे वीडियो ग्रो नहीं हो रहा हमारा चैनल, तो क्या करें। तो जब तक आप लोग अपने नियम के पक्के नहीं होंगे और डेली कंटिन्यू वीडियो नहीं डालोगे, तब तक आप लोग लिखित ले लीजिए, कभी भी वायरल नहीं होगे। अगर वायरल होना चाहते हो, यूट्यूब में कुछ करना चाहते हो, तो मेरी इस बात को मान लीजिए। अगर मेरी ये बात को आप लोग मान लोगे ना, तो सच में कहती हूँ सौ से डेढ़ सौ वीडियो आप लोग के पूरे नहीं हो पाएंगे और आप लोगों का Channel grow होना लग होने लग जाएगा, आप लोगों के वीडियो में व्यूज आने लग जाएंगे। तो दोस्तों क्या करने हैं, अपने वीडियो में व्यूज लाना है और चैनल को ग्रो करना है, तो आप लोग एक अपना टाइम फिक्स कर लो कि हम इस टाइम पे वीडियो डालेंगे तो डालेंगे, हमको डेली वीडियो अपलोड करनी तो करनी, फिर चाहे हमें बुखार आए, फिर चाहे हमारे घर में कितना काम हो, फिर चाहे हम घर से बाहर हो चाहे घर के अंदर हो, लेकिन जब तक हम ओल्ड Youtuber नहीं हो जाएंगे, जब तक हमारा चैनल डेढ़ दो साल पुराना नहीं हो जाएगा, हम सभी लोगों की निगाहों में बराबर पहचान अपनी नहीं बना लेंगे, तब तक हम डेली वीडियो और एक ही टाइम पे वीडियो डालेंगे। जब आप लोग एक ही टाइम पे और कंटिन्यू वीडियो डालोगे तो क्या होगा, आपका जो अभी गैपिंग वाला स्थान है, जैसे क्या होता है, हम जब डेली पढ़ने जाते हैं तो प्रेजेंटी होती है ना, तो हम जब प्रेजेंटी लगती है तो जब डेली पढ़ने जाएंगे तो वहाँ हमारी प्रेजेंटी पे एब्सेंटी नहीं आएगी, प्रेजेंटी आएगी। तो जब हम डेली प्रेजेंट रहेंगे तो जितना सर हमें बताएंगे तो हम डेली का डेली हम पढ़ते जाएंगे, जितना रोज़ हमें बताएंगे हम रोज़ को रोज़ अपने माइंड में अपलोड करते जाएंगे, तो हमें इकट्ठा फिर पढ़ने में दिक्कत नहीं जाएगी। ऐसे ही इसमें है कि जब हम कंटिन्यू वीडियो अपलोड करेंगे, एक ही टाइम पे वीडियो अपलोड करेंगे तो गैपिंग नहीं रहेगी और यूट्यूब हमारी वीडियो को धीरे धीरे करके इम्प्रेशन यूट्यूब रिकमेंडेशन में पहुंचाने लगेगा और हमारे वीडियो का इम्प्रेशन जाने लगेगा। पता नहीं किस दिन हमारे वीडियो का इम्प्रेशन इतना अच्छा पहुंचा दे यूट्यूब कि हमारे वीडियो में पचास हज़ार साठ हज़ार अच्छे से अच्छे व्यूज आ जाए और हमारा Channel grow हो जाए, हमारा फेस वायरल हो जाए। पहली बात ये है। दूसरी बात है दोस्तों, जो आपके माइंड में टेंशन, क्या टेंशन, घर की टेंशन, यूट्यूब की टेंशन, बाहर वालों की टेंशन, ये बिल्कुल निकाल फेंको, ये बात को निकाल फेंको। अब आपके अंदर वो कौन सी टेंशन है मैं आप लोगों से बताने जा रही हूँ, क्योंकि मेरे साथ ये इंटरफेस हुआ है, इसको मैंने फेस की है, मैं जानती हूँ। अब जैसे हम यूट्यूब में अपना चैनल बना लिए हैं, वीडियो अपलोड करने लगे, तो सभी लोगों को पता हो गया कि ये तो यूट्यूब में अपना चैनल बनाई है, वीडियो डाल रही है। और फिर क्या हुआ, साल दो साल अगर हम लोगों की अर्निंग ना हुई तो लोग बोलते हैं यूट्यूब में वीडियो डालती हो कितना पैसा मिला। तो जब हमको अर्निंग नहीं होती तो हम क्या होता है, डीमोटिवेट हो जाते हैं। क्या होते हैं, डीमोटिवेट हो जाते हैं। फिर जब हम डीमोटिवेट हो जाते हैं तो कहीं के नहीं रह जाते ना, हमारा यूट्यूब में वीडियो डालने का मन करता और ना ही यूट्यूब छोड़ने का मन करता। क्यों? अगर यूट्यूब हम वीडियो डालना छोड़ देंगे तो लोग बोलेंगे कि हो गया, दो दिन की खुशी थी, दो दिन का शौक था, हो गया यूट्यूब की खुशी, उछली उछली फिर रही थी, वीडियो डालना बंद, यूट्यूब से पैसे कमाना कमाने का सपना बंद। तो पहले आप लोग ये टेंशन निकाल फेंको, आप ये सोचो कि हम इंजॉय कर रहे हैं और इंजॉय के साथ साथ आप लोग अपना ऐसा माइंड लगाओ कि अपने ही कंटेंट पे इतना अच्छा कंटेंट लेके आओ कि जो आपकी वीडियो देखे ना उसकी आपकी वीडियो उसके दिल और दिमाग में छा जाए, आपकी वीडियो उसको अच्छा लगने लगे। जब आपका वीडियो अच्छा लगने लगेगा, आपका कंटेंट अच्छा होगा, आपके कंटेंट में दम होगा, तो एक साल नहीं, डेढ़ साल नहीं, कभी ना कभी तो वीडियो आपके चैनल को, आपके वीडियो को यूट्यूब वायरल करेगा। और जब आपके चैनल को वायरल करेगा, वीडियो को वायरल करेगा, तो ज़रूर किसी न किसी दिन आप भी अर्निंग करना चालू कर दोगे। भाई बच्चा जन्म लेने से ही नहीं सब कुछ सीख लेता है, पेट से ही नहीं सीख लेता है, उसको सीखने में वक्त लगता है। इसी तरह जिसका लक अच्छा होता है वो जल्दी अर्निंग करने लगता है और जिसका लक अच्छा नहीं होता उसको काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो यूट्यूब में मेहनत करने से पीछे मत हटो। कोई आपको डिमोटिवेट कर रहा है, डिमोटिवेट मत हो, अपने काम पे फोकस दो। और तीसरा नंबर रुचि। रुचि सबसे बड़ी बात है जो आप लोगों में नहीं है। अगर आप लोग जिस काम को करना चाहते हो तो उसमें रुचि होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा हमको उस काम पे फोकस देना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट होना चाहिए। जब हमें उस काम में इंटरेस्ट होगा तभी तो चाहे जितना कठिन काम हो हम उसको कर पाएंगे। अगर हम उस काम को बिना मन के करेंगे तो हमारे अंदर चाहे जितना माइंड हो हम उस काम पे अपना माइंड नहीं लगाएंगे। इसी तरह है, अगर आप लोग यूट्यूब में चैनल बनाए हो तो अपने कंटेंट, अपने कैटेगरी पे इंटरेस्ट रखो, फोकस दो। जब आप लोग अपने काम पे, अपने कंटेंट पे, अपने कैटेगरी पे फोकस दोगे, फोकस रखोगे तो ज़रूर आप अपने कंटेंट पे अच्छा सा अच्छा कंटेंट लेके आओगे और डेली वीडियो बनाकर बनाने के लिए सोचोगे, एक ही टाइम पे डेली वीडियो अपलोड करने के लिए सोचोगे और डेली वीडियो अपलोड करोगे। जब आप लोगों के अंदर काम करने का जुनून होगा, जज्बा होगा, जब तक आप लोगों के अंदर काम करने का जुनून और जज्बा नहीं है तब तक आप लोग कुछ नहीं कर पाओगे। इसीलिए अगर आप लोगों को यूट्यूब में सक्सेस होना है, यूट्यूब में अर्निंग करना चाहते हो, अपना फेस वायरल करना चाहते हो, तो आप लोग पहला नंबर अपना एक टाइम फिक्स कर लो कि हमें इस टाइम पे वीडियो अपलोड करनी तो करनी है, हमें डेली वीडियो बनानी तो बनानी, फिर चाहे हम अपने कंटेंट पे चाहे जहाँ से ढूंढ के लाएं अपने कैटेगरी का कंटेंट, हम चाहे जहाँ से ढूंढ के लाएं, लेकिन हम अच्छा सा अच्छा कंटेंट लाएंगे, डेली वीडियो अपलोड करेंगे। हमें चाहे बुखार हो, हमें चाहे जितना काम हो, हम चाहे घर में हो या फिर बाहर हो, हमें किसी का शर्म नहीं है। हम कोई गलत काम नहीं कर रहे हैं, हम अपना करियर आगे बढ़ा रहे हैं। भाई अगर हमारे घर में रोटी नहीं है तो कोई हमको ला के खिला नहीं देगा। लोग तमाशा देखने के लिए आ जाएंगे लेकिन हेल्प करने के लिए कोई नहीं आता। तो इसीलिए जो तमाशा देख रहे हैं उनको देखने दो, आप जो काम कर रहे हो अपने काम पे फोकस दो। जब तक आप अपने काम पे फोकस नहीं रखोगे, आप लोग अपने काम पे इंटरेस्ट नहीं रखोगे, तब तक आप लोग कभी भी कुछ नहीं कर पाओगे। जैसे कि मैं मैंने ये फेस की है। मैं क्या करती थी, मैं यानी कि बहुत ही गरीब फैमिली से थी, तो क्या मैं इंटर के बाद मैं सोची मैं अब आगे की पढ़ाई कैसे कर पाऊँगी। तो मैं एक यानी कि एल के जी से लेकर के टेन तक के बच्चों को, ट्वेल्व तक के बच्चों को मैं पढ़ाती थी। और जब मैं पढ़ाती थी तो मेरे घर से डेढ़ सौ डेढ़ से दो किलोमीटर की दूरी थी जहाँ पे मैं पढ़ाने जाती थी, मतलब मेरे घर से लाइन क्रॉस करना पड़ता था। तो मेरे ही आस पड़ोस के कुछ लोग बोलते थे कि ये तो जाती है, बच्चों को बाएं हाथ से मारती है, ऐसे पढ़ाती है, वैसे पढ़ाती है, इसमें ये कमियां हैं, ये ऐसे करती। लेकिन मैं किसी पे ध्यान नहीं दी, मैं किसी पे ध्यान नहीं दी कि ये मुझे कौन क्या बोल रहा है, कौन क्या नहीं बोल रहा है। मुझे तो ये था कि मुझे किसी ना किसी तरह से अपनी पढ़ाई आगे की जारी रखनी है। तो फिर भाई मैं जब हर एक लोगों की बातें सुनूंगी और बातों को सुन करके डिमोटिवेट हो जाऊंगी तो मैं कुछ कर नहीं पाऊंगी। जब कुछ कर नहीं पाऊंगी तो मैं अपनी ख्वाहिश कैसे पूरी कर पाऊंगी। तो मैं जो भी मुझे बोलता मैं सभी लोगों की बातों को इग्नोर करती और अपने काम पे फोकस रखती। बारिश होती तो मेरे पास छतरी नहीं थी तो मैं पन्नी ढक के जाती, और गर्मी होती तो धूप में ही मैं वैसे बिल्कुल धूप में जाती और आती, मतलब कोई भी मौसम होता। लेकिन मैं जो डेली कंटिन्यू का मेरा काम था, बच्चों को पढ़ाना, घर से स्कूल जाना, स्कूल से घर आना, बच्चों को पढ़ाना, वो मैं नहीं छोड़ी अपना। तो फिर जिसके कारण मैं अपनी आगे की पढ़ाई भी जारी रखी और अपनी जो ख्वाहिशें थी, मेरी जो छोटे छोटे सपने थे, उसी के चलते मैंने अपनी छोटी छोटी ख्वाहिशों को पूरी की, सपनों को पूरी की।
और अपनी पढ़ाई भी की। और अगर वहीं पे मैं सभी लोगों की बातों पे आ जाती कि हाँ मैं यानी कि कम सही पढ़ा पाती हूँ, बच्चों को सही नहीं हैंडल कर पाती, मेरे में अभी ये कमियाँ हैं, मैं कैसे पढ़ाऊँ, तो फिर मतलब मैं कुछ नहीं कर पाती, डीमोटिवेट हो जाती सभी लोगों को बातें को सुनकर, तो मैं कुछ नहीं कर पाती। तो मैं क्या की, किसी की बातों को नहीं सुनी और मैं अपने काम पे इंटरेस्ट रखी। तो जो मेरी कमियां थी छोटी छोटी, जो थोड़ा थोड़ा मुझ में कमियां थी, तो मैं कंटिन्यू उस काम को करने से, बच्चों को डेली पढ़ाने से बिल्कुल उसमें ट्रेंड हो गई थी। तो मुझे इतना यानी कि वो उसमें एक्सपीरियंस हो गया था कि बच्चों को किस टाइम क्या पढ़ाना है, बच्चों से कैसा क्या, मैं इतना बिल्कुल से मतलब ट्रेंड हो गई थी। तो इसी तरह के जिस हम काम जिस काम को हम डेली करेंगे तो उस काम को करते करते हमको अभ्यास हो जाता है, जिसमें फिर हमको बिल्कुल भी दिक्कत परेशानी नहीं होती है। और एक न एक दिन हम इतना ट्रेंड हो जाते हैं कि उस काम को करने पे हमको कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं होती और हम अपने ही उस काम के लिए उतने ही अपने ही कैटेगरी में इतना अच्छा कंटेंट लेकर के आने लग जाते हैं कि जो लोगों को लोग देखने के लिए प्रोत्साहित होते हैं, देखने के लिए हमारी वीडियो बढ़ते हैं। तो जब तक आप लोग ऐसे नहीं करोगे, अपने काम पे इंटरेस्ट नहीं दोगे, अपने काम पे फोकस नहीं दोगे, तब तक कभी भी सक्सेस नहीं हो पाओगे। यूट्यूब नहीं, कहीं भी ले लो, जब तक आपके अंदर जुनून नहीं है, जज्बा नहीं है, काम करने का इंटरेस्ट नहीं, तब तक सक्सेस नहीं हो पाओगे। दोस्तों मेरी वीडियो कैसी लगी? अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगली न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।